Hello everyone, welcome back to my channel. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, हर बार की तरह आज मैं फिर आपके लिए कुछ यूज़फुल Kitchen tips लेकर आई हूँ, जो है तो बहुत ही ज़्यादा छोटे छोटे टिप्स, लेकिन ना बहुत ज़्यादा यूज़फुल हैं। ये मेरे लिए ना बहुत ज़्यादा काम आए हैं, तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर करूँ। चलिए देखते हैं आज की मेरी पहली टिप्स क्या है। तो फ्रेंड्स, पहली टिप्स है मेरी राइस को लेके। राइस फ्रेंड्स हम डेली अपना घर पे बनाते ही हैं, चाहे दोपहर हो चाहे शाम हो, किसी ना किसी टाइम तो ज़रूर बनता है। बट जब भी आप राइस बनाएं ना तो ये ज़रूर करें, इसको बनाने से पहले आप उसे 10 मिनट के लिए सोक करके ज़रूर रखें। लेकिन सोक करने से पहले जब आप चावल को अच्छी तरीके से वॉश करते हो ना, अच्छे से मसल मसल के, फिर आपको क्या करना है, ये जो चावल का वाइट वाला पानी रहता है ना, इसे हमें फेंकना नहीं है। इसे हमें क्या करना है ना, एक गिलास में इसे निकाल लेना है। आप देख सकते हो एकदम वाइट वाइट ये राइस है और ये पहला वाला वाटर है। पहला, पहली बार जो हम वॉश करते हैं ना, ये वही वाला वाटर है। अब इस पानी को ना हम क्या करते हैं, जनरली फेंक देते हैं, लेकिन इस पानी का मैं आपको दो बेस्ट यूज़ बताऊंगी, जो आप कोई भी ट्राई करना, रिजल्ट्स आपको बहुत अच्छे मिलने वाले हैं। सबसे पहले टिप्स, इस पानी को ना आप चाहो तो अपने प्लांट्स में डाल सकते हो। आप देखोगे आपके जो प्लांट्स हैं ना, उनकी जो ग्रोथ है ना, वो बहुत अच्छी होती है। दूसरी टिप्स है फ्रेंड्स, जब भी आप ना वाइट वाले कपड़े धोते हो बच्चों के स्कूल के, या वाइट शर्ट वाइट बनियान, उसमें आप डिटर्जेंट के साथ इस पानी को भी ऐड करना, आप देखना आपके कपड़ों में बहुत अच्छी चमक आ जाएगी। तो आज के बाद कभी भी आप इस पानी को बिल्कुल भी ना फेंकें। चलिए देखते हैं आज की हमारी दूसरी टिप्स कौन सी है। अब फ्रेंड्स क्या हो गया है ना, इस समय मानसून सीजन भी स्टार्ट हो गया है और ऐसे भी ना बिस्किट्स हम अपने घर में लाते हैं, कई वैरायटी की लेकर आते हैं और हम उन्हें खाते हैं, क्योंकि बच्चों की बहुत सारी चॉइस होती है। अब इन सबको रखने के लिए हमें बहुत सारे कंटेनर्स की ज़रूरत पड़ती है। तो आप बाहर से ख़रीदने की बजाय इस तरह का जो प्लास्टिक का बॉक्स आता है जिसमें फ्रूट्स आते हैं या फिर कोई स्वीट आता है या फिर बिस्किट्स आती हैं, इनका इस्तेमाल आप कर सकते हैं इन बिस्किट्स को रखने के लिए। इसे आप फ्रिज में भी रख सकते हो, इस तरह का डब्बा ना कोई भी चीज़ ऑर्गेनाइज़ करने के लिए। तो इस तरीके से आप ऐसा यूज़ कर सकते हो इन डब्बों का। चलिए देखते हैं हमारी अगली टिप्स कौन सी है। फ्रेंड्स अगली टिप्स ना बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, जो भी हमारे बिगनर्स हैं या जो भी डेली रूटीन में आटा लगाते हैं उन सब के लिए है। फ्रेंड्स हम जब भी आटा लगाते हैं आप देखते होंगे ना थाली में चिपक जाता है। थाली जो हमारी होती है ना वो नीट एंड क्लीन नहीं होती है। उसके लिए आपको क्या करना है, थोड़ा सा नमक डाल देना है, उसमें पानी थोड़ा सा डालना है और इस तरीके से मसल लेना है। नमक वैसे भी कई लोग अपने आटे में ऐड करते हैं और ज़रा सा नमक डालने से ना आपका बहुत मुश्किल काम आसान हो जाएगा। एक तो आपका जो आटा है वो बहुत अच्छे से नीट हो जाता है जो भी अगल बगल आटे लगे रहते हैं ना, अजीब सा थाली दिखता है, वो सब नहीं होता। आप जब आटा लगा के देखोगे ना इस तरीके से तो आपका आटा बहुत अच्छी तरीके से लग जाता है। दूसरी बात ये होता है फ्रेंड्स, कोई भी वास्तु दोष होता है ना तो वो हमारा मिट जाता है। तो अगर आपने ये ट्राई नहीं किया है ना तो ये ज़रूर ट्राई करना। और उसके बाद एक टिप्स और है, जब भी आप आटा लगाएँ ना, अगर इस समर सीज़न में आप आटा लगा रहे हो ना तो उसमें थोड़े से आइस या आइस वाटर या फ्रिज का जो ठंडा पानी है ना उसको डाल के आटा लगाएँ। इससे क्या होता है ना, आपका जो आटा है एकदम फ्रेश रहता है और इससे जो आप रोटियाँ बनाएँगे ना वो बहुत देर तक सॉफ्ट रहेंगी, फ्रेश रहेंगी और जल्दी ख़राब भी नहीं होंगी। आप जानते हैं जब भी हम विंटर्स में आटा वगैरह लगाते हैं ना तो हम गर्म पानी का इस्तेमाल करते हैं। ठीक उसी तरह जब आप समर्स में आटा लगाते हो ना तो आप ठंडे पानी का या आइस का इस्तेमाल करके देखना, आपका जो आटा है ना वो बहुत अच्छे से सॉफ्ट रहेगा और इसकी रोटियाँ भी काफ़ी सॉफ्ट रहती हैं काफ़ी देर तक। तो ये टेंशन नहीं होती है कि आप जब फैमिली मेम्बर्स आए तब आप बार बार उन्हें रोटी सेक के दो, क्योंकि रोटी ना सूख जाती है। इसीलिए आप ये टिप्स ट्राई करके देखना, ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। अब चलिए आते हैं जो टिप्स हमने शेयर, जो मैं टिप्स आपको बता रही थी ना कि नमक और पानी हम इसमें लगाएंगे, अब उसका रिजल्ट अभी आपको देखने को मिलेगा। देखिए मैंने ग्लास में भी ठंडा पानी ले लिया है और अब मैं इस आटे को लगा रही हूँ। मैंने आपको इंस्टेंट आइस डाल के दिखाया, जब आप आटा लगाओ ना तो आइस पहले से डाल लो या फिर एकदम चिल्ड वाटर आप लेके इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसके साथ ना आप देख रहे हो जब मैं आटा लगा रही हूँ तो आप देख रहे हो जो आटा है थाली में बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है और फटाफट से निकल जा रहा है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये टिप्स अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करिएगा ताकि सभी के सभी के लिए ये टिप्स यूज़फुल हो सके, क्योंकि ये टिप्स ना मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है और इससे ना जो प्लेट्स है वो एकदम नीट एंड क्लीन रहती है। जब भी हम आटा लगाएं ना, अगर थाली हमारी साफ़ सुथरी रहती है ना तो देखने में भी अच्छा लगता है और एक पॉजिटिव वाइब्स आती है और रोटी बनाने में भी हमको मज़ा आता है, क्योंकि साफ़ सुथरी चीज़ों में करना का, काम करना बहुत आसान हो जाता है। तो आप देख सकते हो आटा मैंने लगा लिया है और थाली देखो एकदम नीट एंड क्लीन है, कहीं भी थोड़ा सा भी आटा नहीं लगा है। तो आज के बाद जब भी आप आटा लगाएं ना, ये टिप्स ज़रूर ट्राई करें। थोड़ा सा सॉल्ट और थोड़ा सा पानी थोड़ा सा थाली में आप पूरा मल दीजिए, उसके बाद आप इस तरीके से आटा लगाइए और ज़रा सा नमक डालने से कोई भी नुकसान नहीं होता है, बल्कि अच्छा ही होता है। तो इस तरीके से ये टिप्स आप ट्राई कर सकते हो। अगर पसंद आए तो लाइक करना। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आज की हमारी अगली टिप्स कौन सी है। अगली टिप्स जो है वो भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है और मेरे बहुत ज़्यादा काम आती है। तो फ्रेंड्स अगली टिप्स है इस तरह के पोटैटो पिलर को लेके। अब आप देख सकते हो फ्रेंड्स ये पोटैटो पिलर कितना गंदा हो रखा है।
अब ये मुझे क्लीन करना था और मैंने सोचा आपके साथ ही शेयर करती हूँ कि मैं इसे किस तरीके से क्लीन करती हूँ। एक तो फ्रेंड्स सबसे बड़ी बात ना, ये बहुत पतली सी चीज़ होती है, इसे हम कैसे क्लीन करें। ब्रश से तो हम कर सकते हैं बट ब्रश से भी उतने अच्छे से क्लीन नहीं होता है। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले ना मैं इसमें थोड़ा सा पानी से गीला करूँगी और थोड़ा सा वाइट वाला कोलगेट ले लूँगी। फ्रेंड्स आप पूरा वीडियो देखिएगा, आपको तुरंत पता चल जाएगा कितना अच्छा ये क्लीन होता है और कुछ ही सेकंड्स में हो जाता है। ये भी नहीं कि बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, बट इसके लिए आपको वाइट वाला कोलगेट ही लेना होगा, ठीक है। अब देखिए मैंने यहाँ पे वाइट कोलगेट लगा दिया है और ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि यही वाला आपको लेना है। और इसके बाद ना ये एल्युमिनियम फॉइल, वेस्ट वाले एल्युमिनियम फॉइल हमारे घर में होते हैं, अगर नहीं भी है तो आप नया ले लीजिए, उसको इस तरीके से गोला बना लीजिए। अब इसके बाद गीला हमने कर दिया था। अब इस टूथपेस्ट को आप इस तरीके से इस पर रगड़ते जाइए। आप देखोगे ना कुछ ही सेकंड्स में आपका जो पिलर है ना एकदम नया जैसा हो जाता है, ऐसा लगता है कि आपने इसे नया खरीद के लाया है। और ये टिप्स ना पर्सनली क्लीन करने का मुझे बहुत अच्छा लगता है और इससे ना चुटकियों में हमारा जो पिलर है वो क्लीन हो जाता है। और पिलर गंदा होता ही क्योंकि हमें इसे सुबह शाम काम होता है तो ये गंदा हो जाता है। तो आपको दिख रहा होगा जो कालापन था, जो इतनी गंदी मैल जमी हुई थी ना, गंदगी जमी हुई थी, वो सारा कुछ ना क्लीन हो गया। और फ्रेंड्स इससे एक काम और होता है, एल्युमिनियम फॉइल से क्लीन करने से क्या होता है, जो इसकी शार्पनेस रहती है ना, वो शार्पनेस भी काफ़ी अच्छी तेज़ हो जाती है। तो एक से हमारा देखिए दो काम हो गया, एक तो हमारे जो पिलर है वो भी क्लीन हो जाता है, प्लस एल्युमिनियम फॉइल के जो एलिमेंट्स हैं, कुछ ऐसे एलिमेंट्स उसमें होते हैं जिससे कि क्या होता है, हमारे जो चाकू हो गया, नाइफ़ हो गया या पिलर हो गया, उसकी जो शार्पनेस है ना वो भी बहुत अच्छी हो जाती है। अगर आपने ऐसे क्लीन नहीं किया है तो ज़रूर मुझे बताइएगा और आप मुझे बताइएगा कि आप अपने पिलर को कैसे क्लीन करते हो। तो आप देख सकते हो मैंने इसे अच्छी तरह से कर दिया है। अब मैं ग्लास ला के आपको यहीं पे पानी से वॉश करके दिखा देती हूँ कि कितना अच्छा मेरा जो पिलर था वो चमक गया। आप देख सकते हो एकदम नया हो गया है। तो कैसी लगी टिप्स कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और अगर फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम हो ना तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। आगे अभी बहुत अच्छी टिप्स है तो बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत करिएगा। और चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आज की हमारी अगली टिप्स कौन सी है। तो फ्रेंड्स आपको टिप्स कैसी लगी और आपकी फेवरेट वाली टिप्स कौन सी है ना कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और सी है जो कि बहुत ज़्यादा यूज़फुल है हम लेडीज़ के लिए।
और अगर आप
तो फ्रेंड्स ये है प्याज। अब प्याज को इस समय कट, मतलब किसी भी समय आप कट करते हो ना, काफ़ी आँखों में आंसू आता है। तो इसे हमें कैसे कट करना है और किस तरह क्या टिप्स मैं ट्राई करती हूँ वो सब आपके साथ शेयर करूँगी।
ठीक है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको क्या करना है ना, इसमें डाल देना है एकदम पानी। नॉर्मल पानी मैंने इसमें डाल दिया है, ठीक है, एक गिलास अराउंड डाल दिया है। अब इसमें आपको फ्रेंड्स डालना है थोड़े से आइस। अब आइस डालने से क्या होगा फ्रेंड्स, जो भी प्याज का तीखापन है ना वो सब फ्रीज हो जाएगा और जब आप प्याज को कट करोगे बिल्कुल भी आपकी आंखों में नहीं लगेगा। बिल्कुल ट्राई एंड टेस्टेड है, आप ज़रूर इसे ट्राई करना, क्योंकि प्याज काटते समय क्या होता है ना, बड़े बड़ों की हालत ख़राब हो जाती है। तो देखिए मैंने इसे अब डाल दिया है और अब मैं इसे इस तरीके से कट करूँगी और ये बिल्कुल भी आंखों में नहीं लगता है। जो बिगिनर्स हैं, जो प्याज काटने से कतराते हैं ना, वो भी इस टिप्स को ट्राई करना। अगर मानो आपके पास आइस नहीं है तो आप ठंडा पानी ले लो, नॉर्मल पानी ले लो, बट आइस वाटर ज़्यादा वर्क करता है, बट नॉर्मल पानी भी लोगे ना तो भी आपका ये काम करेगा, ठीक है। तो बस इस तरीके से कर लेना है। उसके बाद दूसरी दूसरी टिप्स इसी को लेकर है कि जैसे हम हमें गर्मी का मौसम समर चल रहा है तो हमें प्याज काटना है ना, तो हम एसी रूम में जाकर भी, फ़ैन के नीचे जाकर भी बड़े आसानी से प्याज को कट कर सकते हैं, क्योंकि पानी में छिलका होने से ना ये बिल्कुल भी उड़ता नहीं है और हमारा जो काम है आसान हो जाता है। चलिए अब देखते हैं इसको काटने का टिप्स। अब फ्रेंड्स अगर आप बाहर में हैं, बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, आपके पास काटने के लिए नाइफ़ नहीं है ना, तो आप इस तरह का जो धार वाला ग्लास है इसका इस्तेमाल कर सकते हो। इससे भी जो प्याज है बहुत अच्छे से चॉप हो जाता है। आपको जितना बारीक करना है उतना बारीक आप इसको चॉप कर सकते हो। तो है ना बहुत ही अच्छा हमारा देसी जुगाड़। तो फ्रेंड्स इसी तरह के टिप्स मैं अपने चैनल पर लाती रहती हूँ। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर करना ना भूलें। कल फिर मिलेंगे। Thank you so much for watching my video. Bye bye and take care.